और तुमने मांगा था मुझसे अखंड भारत, और तुमने मांगा था मुझसे अखंड भारत, अगर है हिम्मत आओ gazipur border, तुम्हें अखंड भारत दिखलाते हैं, तुम्हें अखंड भारत दिखलाते हैं। पूनम पंडित जी का मैंने एक वीडियो देखा था रोने का, डे आफ्टर, दो दिन पहले, परसों शाम को। मुझे नहीं पता था, मैंने पूनम का सुबह कॉल किया क्या मामला है, तो बोले भैया मुझे मंच पे नहीं जाने दे रहे हैं। तो मैंने कहा ये पॉलिटिकल मंच तो है नहीं, कोई भी जा सकता है। आज चलती का नाम गाड़ी और बढ़ती का नाम दाढ़ी और बढ़ती हुई दाढ़ी का नाम खालिस्तानी, बराबर। हमारी दाढ़ी तो पहले से ऐसे थी, लेकिन अब मोदी जी को भी इफेक्ट हो गया, उनकी शॉर्ट थी, अब उनकी भी लंबी हो रही है, पता नहीं कहाँ तक जाके रुकेगी। तो हमने भी सोचा चलो भाई जब हमारे माननीय प्रधानमंत्री बढ़ा रहे हैं, हम भी उनका अनुसरण कर लेते हैं, हम भी बढ़ा लेते हैं। पर आज इंटरनेट छीना है, कल आपकी फसलें छीनेगी, आपका खुराक जी, आपका खुराक छीना जाएगा। तो हम जो ये लड़ रहे हैं ना, ये केवल किसानों की लड़ाई नहीं है, संपूर्ण 135 करोड़ भारतीयों की लड़ाई है। इनका भगवान धन्यवाद करे कि इन्होंने किसानों पे प्रचंड वार किया। अगर ये किसानों पे वार नहीं करते, आज हम भारतीय एक नहीं होते। तो माता सीता की नेपाल में तिरपन रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है और रावण की धरती लंका में इक्यावन रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है। ये कैसा राम राज्य है जो भारत में सौ रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है, सौ रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है। वो हमारे देश से दूर रहे, हमारे आप से दूर रहे, मन की बात रेडियो में करते रहे। 2016 के बाद आज तक उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको भी बुलाया नहीं। आपकी भी दाढ़ी बढ़ रही है, मेरी भी बढ़ रही है, बाल आपके ऊपर जा रहे हैं, तो ये सब परजीवी लक्षण ही तो हैं। तो ये उनका विश्व भ्रमण का नतीजा है। बजाय विश्व भ्रमण के अगर वो भारत दर्शन कर चुके होते ना, तो ऐसी टिप्पणियां वो नहीं करती। और ये टिप्पणी शर्मनाक है। किसान आंदोलन आज क्यों चल रहा है? केवल किसान बिल की बात नहीं है। जब आप पंद्रह लाख जैसे जुमले दोगे तो आम भारतीयों के ऊपर आपका भरोसा तो उठ ही जाएगा ना भाई, उठेगा नहीं उठेगा? उठेगा ना जी। तो ये उठ गया। तो हम, हम एक बात करते हैं कि अगर आप चाहते कि प्रधानमंत्री तक हमारी बात पहुंचे, आपका ये जो मॉडल है आपका पत्रकारिता का, ये बहुत जेन्युइन मॉडल है, क्योंकि गोदी मीडिया तो कुछ दिखाएगी नहीं। अब आप लोग युवा साक्षात्कार हैं, आप लोग ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट करते हैं। तो आज हम किसान का आप देखते होंगे जब खेतों में हम पानी लगाते हैं, बहुत सारा टाइम फ्री मिलता है, पानी चलता रहता तो बैठे रहते, फिर कुदाल से ठीक करते हैं, तो वो भी पेड़ के नीचे जुमले लिख देते हैं। पर वो कविताएं लिखते थे मोदी जी, जुमले लिखते हैं। तो आज हम भी दो महीने यहाँ बैठे आप लोगों के साथ रहे, तो मुझे भी चार पंक्ति लिखने का अवसर मिल गया, आप कहें तो सुना देते हैं जी। तो आप सुनिएगा, आप सुनिएगा। आओ कुछ नई बात करते हैं, आओ कुछ नई बात करते हैं, जुमलों की बात फिर कभी करते हैं। आओ कुछ नई बात करते हैं, जुमलों की बात फिर कभी करते हैं। तुम जाओ डोनाल्ड ट्रंप के पास, हम किसान आंदोलन चलते हैं, हम किसान आंदोलन चलते हैं। और तुमने मांगा था मुझसे अखंड भारत, और तुमने मांगा था मुझसे अखंड भारत, अगर है हिम्मत आओ gazipur border, तुम्हें अखंड भारत दिखलाते हैं, तुम्हें अखंड भारत दिखलाते हैं।
हमने ब्लैक एंड व्हाइट फिल्मों के ज़माने में एक बात देखी थी, चलती का नाम गाड़ी। आपने देखा होगा किशोर कुमार, अशोक कुमार, अनूप कुमार, तीनों भाई इकट्ठे, बराबर। आज चलती का नाम गाड़ी और बढ़ती का नाम दाढ़ी और बढ़ती हुई दाढ़ी का नाम खालिस्तानी, बराबर। हमारी दाढ़ी तो पहले से ऐसे थी, लेकिन अब मोदी जी को भी इफेक्ट हो गया। उनकी शॉर्ट थी, अब उनकी भी लंबी हो रही है, पता नहीं कहाँ तक जाके रुकेगी, बढ़ती जा रही है। तो हमने भी सोचा चलो भाई, जब हमारे माननीय प्रधानमंत्री बढ़ा रहे हैं, हम भी उनका अनुसरण कर लेते हैं, हम भी बढ़ा लेते हैं। पर हाँ, वो उस तरह वाला तेल नहीं लगाते जो नया ब्रांड आया है। पर मैं एक बात आपको बोलना चाहूँगा, देखिए बहुत सिंपल सा एक कोटेशन है, मैं आज आपको बात बता दूं कि दाढ़ी और बाल के जुमले अब नहीं चलेंगे। ये किसानों का मुद्दा है, किसानों का। और मैंने बहुत बार पहले भी आपके मंच से कहा है, विभिन्न मंचों से, आज भी कहता हूं, आज आपने किसानों के विरुद्ध कुटीली तारे, नुकीले कीले और जवान खड़े कर दिए, लेकिन ये जो जवान है ये किसान के घर जन्म लेते हैं, किसान के घर। एक ही माँ के दो बेटे हैं, बस करवट बदल के लेटे हैं। और 14 फरवरी सुबह 9 बजे singhu border किसान मजदूर एकता संघ में डेढ़ लाख जवान आने वाले हैं किसान आंदोलन को समर्थन देने के लिए, जिनकी अगुवाई मैं कर रहा हूं। और ये वो जवान हैं जो एसएससी 2018, स्टाफ सर्विस कमीशन 2018 में मेडिकल टेस्ट, रिटन टेस्ट और फिजिकल टेस्ट पास करके बैठे हैं, लेकिन इनको नौकरी आज तक नौकरी गवर्नमेंट ने नहीं दी। 300 बच्चों ने आत्महत्या किया। इस बार वो आंदोलन पहली बार हो रहा है जब जवान मीट्स किसान, जवान किसानों के साथ। वही दीप सिद्धू हैं जो माननीय मोदी जी के साथ दिखते हैं। 26 जनवरी से 9 फरवरी, दो हफ्ते अपने ही देश में ऐसा कौन सा गुफा बन गया जो मोदी जी के मित्र ही उस गुफा में रह सकते हैं? भाई आपने उनकी तस्वीर देखी है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, देखा है ना भाई आपने? मोदी जी के साथ भी है, ढाई किलो के सनी देओल के साथ भी है। अब मुझे ये डाउट है या मैं समझ नहीं पा रहा हूं, दोनों ही चीज़ है कि ये गिरफ्तारी है या आत्मसमर्पण है या प्रायोजित तरीके से एक प्रेजेंटेशन है या बीजेपी का ड्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन है। किसानों को दूर भगाने के लिए ये एक साजिश थी, किसानों पे मुकदमा दर्ज करने के लिए एक साजिश थी। टिकैत साहब तो खंभे में चढ़ने गए नहीं थे, तो हमें क्यों चाहिए? हम क्यों बोले कि पर्दा खोलो? वो पुलिस का काम है, पुलिस करे। हम ईमानदार आदमी, हम यहीं पे हैं, हम किसान थे, हम यही हैं। जो किसान है उनके परिवार के सदस्य यही हैं, हमें उनकी बात करने की जरूरत नहीं है। अगर टिकैत साहब ने आंसू बहाए तो वो घड़ियाली है, सुनिएगा बच्चे से, टिकैत साहब ने आंसू बहाए तो वो घड़ियाली है। आपने माननीय योगी आदित्यनाथ को सदन में देखा होगा, वो सांसद थे और फूट फूट के रो रहे थे। तो अगर इनके आंसू घड़ियाली हैं तो उनके तो वेल वाले आंसू हैं। और मोदी जी भी रोए हैं, बहुत जल्दी रो जाते हैं मोदी जी, बहुत भावना, अब भी रोए थे। तो फिर वो आंसू भाई, वेल से बड़ा तो कोई जीवी अभी हमने देखा नहीं अब तक, क्यों हाथी को भी अपने पेट में, हाँ वो डायनासोर वाले आंसू हो सकते हैं भाई, लुप्त हुए प्रजाति की जो चीज़ है। मेरे भाई ने बहुत अच्छा जवाब दिया। तो देखिए, ये आंसू नहीं थे, ये भावना थी।
और भारत जो है वो भावना मूल एक देश है। हम आज भी कहते हैं भावना ठीक रखो अपनी, भावनाओं में रहते हैं हम, भावनाओं में जीते हैं, तो भावनाएं चल रही है। ये किसान, ये किसान आंदोलन भी एक भावना है, ये देश की भावना है, ये टिकैत साहब का कोई व्यक्ति विशेष की भावना नहीं है, और ये आंदोलन कोई व्यक्ति का नहीं है, निजी नहीं है। 135 करोड़ जनता के अस्मिता का, गौरव का, मान सम्मान का आंदोलन है ये। अब बंगाल की बातें मत कीजिएगा, केवल उत्तर प्रदेश का, क्योंकि यहाँ भारतीय जुमले पार्टी का बहुत बड़ा स्तंभ है ना, यहाँ राम राज्य है। आज इनके नेता बड़ी हुई चौड़ी बोल रहे कि राम राज्य है। तो मैं आपके मन से एक बात पूछूंगा कि छह महीने पहले नेपाल ने बोला था सीता हमारी है, क्योंकि जनक प्रदेश जो है नेपाल का था, तो पहले ये दोनों आपस में डिबेट कर लें कि माता सीता कहाँ की है, तो हिंदुत्व का जिम्मेदारी तो आज तक इन लोगों ने उठा लिया है। तो मैं एक बात बोलूंगा, अगर नेपाल माता सीता की धरती है और श्रीलंका रावण की धरती है, तो माता सीता की नेपाल में तिरपन रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है और रावण की धरती लंका में इक्यावन रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है। ये कैसा राम राज्य है जो भारत में सौ रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है, सौ रुपए लीटर पेट्रोल बिकता है। तो मैं एक बात बोलूंगा कि शहादत अपने हिस्से के लिए कुछ मांगती नहीं है, शहादत तो दिया जाता है, कुर्बानियां तो दी जाती है। आप सिख पंथ को देख लीजिए, इनके जितने गुरु हैं सबने कुर्बानी दी है, उन्होंने आपसे कुछ मांगा क्या? आज भी लंगर चल रहा है, लंगर तब से शुरू हुए थे, लंगर आज भी चल रहा है। ये ब-, मोदी जी का आप लोग, मैं विनम्र निवेदन करूंगा कि तहे दिल से धन्यवाद दीजिए, तहे दिल से। इन्होंने हमें रोका, इन्होंने जाति से रोका, इन्होंने हमें रिलीजन से रोका, इन्होंने हमें आरक्षण से रोका, इन्होंने जीएसटी से रोका, नोटबंदी से रोका, अच्छे दिन के जुमलों से रोका, सौ स्मार्ट सिटी के जुमलों से रोका, लेकिन इनका भगवान धन्यवाद करे कि इन्होंने किसानों पे प्रचंड वार किया। अगर ये किसानों पे वार नहीं करते आज हम भारतीय एक नहीं होते। प्रधानमंत्री जो बात कहते हैं ना कि था और है, हम एक बात बोलते हैं, पेट्रोल की कीमत है तीस रुपए जो ये खरीदते हैं, कॉस्टिंग प्राइस, और उसमें सत्तर रुपए का टैक्स, तीस रुपए के पेट्रोल में सत्तर रुपए का टैक्स, और ये प्रधानमंत्री एमएसपी पे बात करने पे तैयार नहीं है। इन्हें तीस रुपए के पेट्रोल पे सत्तर रुपए का टैक्स करने के लिए हमसे चर्चा नहीं है, तो ये किसानों के एमएसपी के लिए क्या चर्चा करेंगे? आप समझदार हैं।
किसानों के ट्रैक्टर डीजल से ही चलते।
और एक, एक, एक ताजा उदाहरण ले लीजिए ना, आज हमारा आप सब यहाँ खड़े, हमारे इतने भाई बहन खड़े हैं यहाँ पे, आज हम लाइव नहीं आ पा रहे हैं। क्यों नहीं आ पा रहे हैं? क्योंकि नेट नहीं। आप गौर से सुनिएगा, इसके पीछे किसान बिल जुड़ा हुआ है और समझिएगा संकेत क्या है। आज हम यहाँ पे इसलिए खड़े हैं, लाइव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेट सरकारी नहीं है, आज बीएसएनएल नहीं है, आज जियो है जो कि प्राइवेट है। उसी तरह जब हमारी खेती प्राइवेट हो जाएगी और आपकी पत्नी आपकी माता बोले कि आज हमें गोभी मटर बनाना है और अदानी जी का मूड आ गया कि मैं एक हफ्ते तक गोभी नहीं बेचूंगा, कहां से खाओगे?
कहाँ बनेगा गोभी मोटर? इस तरह से कनेक्टिविटी है। आज इंटरनेट छीना है, कल आपकी फसलें छीनेगी, आपका खुराक, जी आपका खुराक छीना जाएगा। तो हम जो ये लड़ रहे हैं ना, ये केवल किसानों की लड़ाई नहीं है, संपूर्ण 135 करोड़ भारतीयों की लड़ाई है। देखिए, आज हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था पूनम पंडित के ऊपर। पूनम पंडित जी का मैंने एक वीडियो देखा था रोने का, डे आफ्टर दो दिन पहले, परसों शाम को। मुझे नहीं पता था, मैंने पूनम का सुबह कॉल किया क्या मामला है, तो बोले भैया मुझे मंच पे नहीं जाने दे रहे हैं। तो मैंने कहा ये पॉलिटिकल मंच तो है नहीं, कोई भी जा सकता है, और गाजीपुर का ये सड़क मेरा भी उतना ही है जितना मंच वालों का है, सभी का है, क्योंकि किसानों का आंदोलन है, मैंने कहा व्यक्ति का नहीं है। तो मैंने कहा चलिए गाजीपुर चल के पता कर लेते क्या मैटर है। उन्होंने बोला मंच पे किसी ने बोला पूनम पंडित को बोलना नहीं है। मैंने कहा नाम बता दीजिए, वो नाम नहीं बता पाई, लेकिन मेरे अपने कुछ सूत्र थे। मैंने यहाँ पे एक प्रबुद्ध व्यक्ति चौधरी धर्मवीर तालान से बात की, मैं उनका नाम ले रहा हूँ, और उनसे उन्होंने यहाँ बहुत सारी व्यवस्था भी की है, लोगों को पानी वानी हर कोई कर रहा है अपने लेवल से। तो हाँ कोई दिक्कत नहीं, कैमरा हर जगह ही है, <laughs> आप निगरानी में। तो मैंने उनसे पूछा था, बोला किसी ने रोका नहीं है, बस लोगों ने ये बोला था कि आप इस मंच पे आके पर्सनल बातें मत कीजिए कि आपका बॉयफ्रेंड या शादी कब होगी या लड़का, क्यों? क्योंकि ये किसान आंदोलन है, यहाँ किसानों के मुद्दे पे बात होनी चाहिए। तो मैं जब ज्वाइंट कॉन्फ्रेंस पे आया, मैंने आप जैसे तमाम युवा साथी सभी भाई बहनों से एक आग्रह किया, अनुरोध किया कि आप लोग भी मीडिया के लोग हैं, आप लोग उनसे पर्सनल क्वेश्चन अगर पूछना चाहते हैं किसी रेस्टोरेंट में पूछिए, उनके घर में पूछिए, गाजीपुर में निजी सवाल मत पूछिए, गाजीपुर में केवल आंदोलन के बारे में पूछिए, मूवमेंट के बारे में पूछिए। तो इस तरह से ये जो प्रॉब्लम था, ये जो डाउट्स थे, वो भी हमने आज क्लियर कर दिए।